हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका universe classes में। मैं राम सिंह आप सभी साथियों का स्वागत स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल universe classes में। दोस्तों, यदि आप यूपीटेट की तैयारी कर रहे हैं और मान के चलिए यूपीटेट मार्च में संभवतः होने वाला है, तो जो मैंने सीरीज चला रहा, जो मैंने सीरीज इसके पहले चलाया था UPTET previous year solve paper, उसका आज आज है पार्ट नंबर फोर, जिसमें आज हम लोग डिस्कस करेंगे यूपीटेट 2016 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, जो कि दो फेब 2016 को हुआ था। दोस्तों, शुरुआत करने से पहले एक मोटिवेशनल कोट से शुरुआत करना चाहूँगा। अपने सपने को अपनी सांसों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, हर जीत आपकी है, बस अपने लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखो। तो दोस्तों, ये था आज का मोटिवेशनल कोट। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। दोस्त, कॉपी पेन लेके बैठिए, क्वेश्चन के साथ साथ उसकी व्याख्या भी करूंगा, जिससे कि आपको काफ़ी हेल्प होगी। पहला क्वेश्चन है, प्लेग यानी कि प्लेग क्या है? विषाणु जनित बीमारी, कवक जनित बीमारी, जीवाणु जनित बीमारी या फिर खनिज जनित बीमारी। तो आपको मालूम होगा प्लेग जो है एक जीवाणु जनित बीमारी है। और प्लेग कैसे फैलता है? प्लेग चूहों से फैलता है। और इसमें खराब क्या होता है, यानी कि ये जो बीमारी है वो किस जीवाणु से फैलता है? तो एक होता है पॉस्टुरेला पेस्टिस, जो बैक्टीरिया है, इसी से ये फैलता है। और इससे जो हमारा ख़राब होता है, यानी कि मानव का फेफड़ा इससे प्रभावित होता है और इसे ब्लैक डेथ भी कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, गैसीय अपशिष्ट क्या है? सब्जी और फलों के छिलके, घरों की नालियों का गंदा पानी, खेत खलिहानों से निकलने वाला कचरा या फिर लकड़ी कोयला से जलने वाला धुआं। तो जो गैसीय अपशिष्ट है वो है लकड़ी और कोयले से जलने वाला धुआं, बेसिकली यही गैसीय अपशिष्ट होता है। इस तरह से option number D will be right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन से पौधे दूर दूर तक प्रसारित प्रसारित होंगे? बीजाणु द्वारा प्रकीर्णित पौधे, बीज द्वारा प्रकीर्णित पौधे, फल द्वारा प्रकीर्णित पौधे या फिर कायिक जनन द्वारा वितरित पौधे। तो ये जो होते हैं फल द्वारा प्रकीर्णित पौधे दूर दूर प्रसारित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जब एक जीव लाभ लेता है बगैर दूसरे सहवासी जीव को प्रभावित किए तो कहलाता है परजीवी, सहजीवी, मृतोपजीवी या फिर सहजीवी। तो ये दोस्तों सहजीवी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। जब मोर सांप को खाता है, सांप कीड़ों को खाता है और कीड़े हरे पौधों को खाते हैं तो मोर का पोषण तल क्या है? आप आंसर दे सकते हैं, प्राथमिक प्राथमिक उपभोक्ता, अंतिम अपघटक, प्राथमिक अपघटक या फिर खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर। यहाँ पर होगा खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर।
आप अपना आंसर दे सकते हैं। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी सही होगा, लेकिन देखते हैं कैसे सही होगा। देखिए ये पौधे हैं, यदि मान लेते हैं ये पौधे हैं और इनको कौन खाता है? इनको कीड़े मकोड़े खाते हैं। और कीड़े मकोड़ों को कौन खाता है? सांप खाता है। ये सांप बना दे रहा हूँ मैं, ये सांप खाता है। और सांप को कौन खाता है? सांप को खाता है मोर। तो इस तरह से क्या हुआ, मोर जो है सबसे शीर्ष पर आएगा, इसलिए इसका आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में निम्न में से कौन सा कायांतरित शैल का उदाहरण है? बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर या फिर चूना पत्थर। तो जो कायांतरित शैल या रूपांतरित शैल का उदाहरण है ये है संगमरमर। और कायांतरित या रूपांतरित शैल कैसे बनता है? जब ज्वालामुखी यानी कि वल्केनो क्रिया के फलस्वरूप तत्व यानी कि मैग्मा बाहर निकलता है तो मैग्मा के संपर्क क्षेत्र की चट्टानें रूपांतरित हो जाती हैं। इस प्रकार के रूपांतरण के कारण चूना पत्थर संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है, जिससे हम लोग संगमरमर यूज करते हैं घरों में, वही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागरों में निम्न में से कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? Calcium sulphate, magnesium sulphate, magnesium chloride या फिर सोडियम क्लोराइड। तो ये पाया जाता है सबसे ज़्यादा sodium chloride, option number D. और यह नेक्स्ट, राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता कौन करता है? आपको पता होगा, उपराष्ट्रपति, सब राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो इसकी अध्यक्षता करता है उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी या फिर बलुई मिट्टी। तो ये है ऑप्शन नंबर बी, जलोढ़ मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक क्षेत्र पर है, जो फोर्टी, फोर्टी से फोर्टी फाइव परसेंट पाया जाता है, भाग पर पाया जाता है। और इस मिट्टी का निर्माण कैसे होता है? जब नदी, नदियों द्वारा जब जल बहा कर लाया जाता है तो उसी से इस मिट्टी का निर्माण होता है। और यह मिट्टी जो होती है सब सर्वाधिक उपजाऊ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो शाकाहारी जंतु भोजन के लिए हरे पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं वो क्या कहलाते हैं? प्रथम चरण के उपभोक्ता, सेकंड चरण के उपभोक्ता, तृतीय चरण उपभोक्ता या फिर उपभोक्ता। तो ये कहलाते हैं प्रथम चरण के उपभोक्ता। मान लीजिए ये पौधे हैं, बता देता हूँ, ये पौधे हैं, पौधे पे जो शाकाहारी जंतु होते हैं वो क्या होते हैं, ये उस पे जो होते हैं निर्भर होते हैं, इसीलिए इसको प्रथम चरण या प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता कहते हैं। नेक्स्ट है, पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान विधि का गुण है लक्ष्य केंद्रित विधि, सर्जनात्मक विधि, चयनात्मक विधि या फिर उपयुक्त सभी। तो ये जो होता है ये सभी होता है, यानी कि ये सभी गुण होते हैं पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान के लिए। लक्ष्य केंद्रित, सृजनात्मक या फिर चयनात्मक तीनों होते हैं। इस तरह से इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेक्षण विधि की सीमाएं हैं, यह विधि मितव्ययी नहीं है। इस विधि में प्रेक्षण सूक्ष्मता से न करने पर प्राप्त परिणाम अधिक वैध एवं विश्वसनीय नहीं होते हैं। इस विधि से व्यक्ति के आंतरिक व्यवहारों का अध्ययन संभव नहीं है, या फिर डी उपयुक्त सभी। तो इस तरह से इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इस विधि में प्रेक्षण सूक्ष्मता से न करने पर प्राप्त परिणाम अधिक वैध एवं विश्वसनीय नहीं होते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोसिस्टम की सही परिभाषा क्या है? परस्पर क्रिया करने वाला जीव समुदाय, किसी स्थान का अजीवी घटक, पृथ्वी और वायुमंडल का क्षेत्र जहां जीव रहते हैं, या फिर डी जो समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित तंत्र। ये जीव समुदाय है, सॉरी। तो इस तरह से इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, जीव समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित तंत्र ही इकोसिस्टम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के विकास के क्रम में दो पैरों पर चलने वाला सबसे बड़ा लाभ क्या है? शरीर को अच्छी प्रकार आधार देना, शरीर का भार कम होना, या फिर सी हाथ स्वतंत्र रूप से मस्तिष्क के आज्ञा अनुसार कार्य कर सकते हैं, या फिर डी अधिक तेज चलना। तो इस तरह से इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सर हाथ स्वतंत्र रूप से मस्तिष्क की आज्ञा अनुसार कार्य करते हैं, कार्य कर सकते हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जब आदमी दो पैरों पर चलता है तो उसका हाथ जो है फ्री होता है, और जो होता है स्वतंत्र रूप से वो मस्तिष्क के आज्ञा अनुसार काम करने के लिए फ्री होता है। इस तरह से इसका आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर का, भूकंप की तीव्रता नापने के यंत्र को क्या कहते हैं? फिजियोग्राफ, सिस्मोग्राफ, कार्डियोग्राफ या फिर बैरोग्राफ। तो ये होता है सिस्मोग्राफ से भूकंप की तीव्रता मापते हैं, और इसमें रिएक्टर पैमाने, रिक्टर पैमाने का भी उपयोग किया जाता है, जिसपे जीरो से लेकर के नौ तक के नंबर इस पर सो सो होते हैं, यानी कि होते हैं। तथा इसमें क्या होता है, जितना ही नंबर साइड इस साइड बढ़ेगा उतना ही भूकंप की तीव्रता ज़्यादा होगी। तो दोस्तों ये पंद्रह क्वेश्चन थे दो हज़ार सोलह के आए हुए ईवीएस के। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। इसका पार्ट नंबर टू अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार।